कि पवन का भक्ति गाना कितना कमाल का होता है। पता है कि पवन पूरे पूरे भोजपुरी इंडस्ट्री के भक्ति सम्राट हैं कि पावर स्टार पवन सिंह का एक बहुत बड़ा राम भजन आने वाला है। ये भजन बहुत खास होने वाला है और खास इसलिए होने वाला है क्योंकि इस भजन में पवन सिंह के साथ जो फीमेल वॉइस है, यानी जो महिला गायिका की आवाज है, वो न शिल्पी राज की है और न किसी भोजपुरी इंडस्ट्री के अन्य गायिका की है। एक दिन पहले पावर स्टार पवन सिंह अपने ऑफिशियल Facebook पेज पर एक पोस्टर शेयर करते हैं, जिस पोस्टर को आप हमारे स्क्रीन पर देख सकते हैं। पोस्टर में बीच में राम, लक्ष्मण, सीता की एक तस्वीर नजर आती है। एक तरफ पावर स्टार पवन सिंह नजर आते हैं तो दूसरे तरफ गायिका पायल देव नजर आती हैं और पोस्टर के ऊपर में कोने में लिखा रहता है कमिंग सुन। अब इस पोस्टर का ये मतलब निकाला जाता है कि पावर स्टार पवन सिंह का एक बहुत बड़ा राम भजन आने वाला है। आप सबको पता है कि 22 जनवरी को अयोध्या में जो राम जी की मंदिर बनी है उसमें प्राण प्रतिष्ठा होने वाला है और इतने अच्छे मौके पर, इतने शुभ अवसर को लेकर जितने भी कलाकार हैं, चाहे वो भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़े हो, बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़े हो, जितने भी सिंगर्स हैं वो तरह तरह के राम भजन लेकर आ रहे हैं। अब इस होड़ में भोजपुरी इंडस्ट्री पीछे कैसे रह सकती है? भोजपुरी इंडस्ट्री तो हर छोटे छोटे ओकेजन पर गाना लाती है। ऐसे में भोजपुरी कलाकार भी राम भजन लेकर आ रहे हैं। हमने आपको बताया था कि अक्षरा सिंह एक बहुत प्यारा राम भजन लेकर आई थी, जिस भजन का टाइटल था राम सबके हैं। उसके बाद भोजपुरी गायक राकेश मिश्रा एक राम भजन लेकर आए। अरविंद अकेला कल्लू का सारेगामा हम भोजपुरी से एक बहुत प्यारा राम भजन आया है, जिसका बोल कुछ इस प्रकार है कि राम जी की निकली सवारी, राम जी की लीला है न्यारी। इसके अलावा हम आपको बता दें कि अब इस भीड़ में पवन सिंह भी पीछे नहीं रहने वाले हैं। हमने आपको बताया था कि खेसारी लाल यादव भी एक बहुत प्यारा गाना लेकर आए थे। अब पवन सिंह की तरफ से भी ये जानकारी दी गई है कि बहुत जल्द आप सबको पवन सिंह और पायल देव की आवाज में आपको एक राम भजन सुनने को मिलेगा, जिस भजन का नाम है राम आ गए। ये साफ साफ पवन सिंह के आने वाले नए गाने के पोस्टर पर लिखा हुआ है। आपको बता दें कि ये भजन बहुत खास होने वाला है और खास इसलिए होने वाला है क्योंकि इस भजन में पवन सिंह के साथ जो फीमेल वॉइस है, यानी जो महिला गायिका की आवाज है, वो न शिल्पी राज की है और न किसी भोजपुरी इंडस्ट्री के अन्य गायिका की है। इस बार पवन सिंह के साथ आवाज दिया है पायल देव ने और पायल देव कितनी कमाल की गायिका है ये आप सबको पता है। सबसे खास बात यह है कि जो गाना आने वाला है राम भजन, उस भजन की म्यूजिक कंपोजर भी पायल देव हैं और इस गाने को लिखा है कौशल किशोर ने। आपको बता दें कि ये राइटर भोजपुरी इंडस्ट्री के नहीं है। अब आप समझ सकते हैं कि जब बाहर के लोगों को इस गाने में काम करने का मौका दिया गया है तो आप समझिए कि ये गाना कितना खास, कितना स्पेशल और कितना कमाल का होने वाला है। बाकी बात जब पवन सिंह के भक्ति गानों की होती है तो उसका कोई तोड़ ही नहीं होता है। आप सबने सुना था पवन सिंह का एक बहुत प्यारा भजन आया था जो कि राम जी के ऊपर था, जिस गाने का टाइटल था रोवे ले रघुराई, और, और इस गाने ने राम भक्तों के दिल पर एक अलग जगह बना ली थी, दिलो दिमाग पर एक अलग छाप छोड़ दिया था। और जब भी पवन सिंह के भजन की बात होती है या पवन सिंह के किसी भी भक्ति गाने की बात होती है तो आने से पहले ही गाने को लेकर माहौल बना रहता है, क्योंकि सबने सुना है कि पवन का भक्ति गाना कितना कमाल का होता है। पवन कोई भी गाना बहुत अच्छा गाते हैं, चाहे वो भक्ति गाना हो, कोई सैड सॉन्ग हो या कोई रोमांटिक सॉन्ग हो, पवन के भक्ति गाने इतने कमाल के होते हैं कि पवन को कहा जाता है कि पवन भूरे पूरे भोजपुरी इंडस्ट्री के भक्ति सम्राट हैं। बाकी देखते हैं पवन का गाना कब तक आता है। अभी गाने को लेकर कोई भी रिलीज डेट सामने नहीं आया है, पोस्टर में लिखा है कमिंग सून, और एक से दो दिन के अंदर गाना आप सबके बीच होगा। बाकी जब गाना आएगा तो हम गाने का रिव्यू करके आपको बताएंगे कि गाना कैसा है, गाने का बोल कैसा है, गाने का म्यूजिक कैसा है। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।